Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one में Research Aptitude का एक बहुत ज़रूरी टॉपिक है, रिसर्च की Validity और Reliability. ऑलरेडी कल हमने इसके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए थे एंड आज के सेशन में उसी के बेस पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लेकर आई हूँ जो कि एज इट इज आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं।
Paper 1 के बेस्ट Preparation के लिए कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूं, जहां पर आपको एग्जामिनेशन तक डेली लाइव लेक्चर्स के साथ 100% syllabus कवर करवाने की मैं गारंटी देती हूं। साथ ही students topic wise practice MCQs and PYQs भी आपको मिलेंगे ताकि आपको पता चलता रहे कि जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो उसमें से आज तक कैसे क्वेश्चंस आए हैं एंड अपकमिंग एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। फाइनल रिवीजन के लिए मॉक टेस्ट एंड 5000+ MCQ question bank है, जिसके बाहर से कुछ भी एग्जामिनेशन में कभी भी नहीं पूछा जा सकता। बच्चों को नोट्स बनाने में बहुत ज्यादा समय लगता है, लेकिन इस कोर्स में आप लोगों को हम PDF फॉर्मेट में फुल syllabus नोट्स देते हैं जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड न्यू बैच भी हमारा मंडे से स्टार्ट होने वाला है, तो आप सभी स्टूडेंट्स इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इससे पहले फ्री वीडियोज और मॉक टेस्ट को जरूर देखना, जो कि आपको Global Online app पे मिलेगा। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम। जैसे ही आप कोर्स पे क्लिक करते हो यहाँ पर आपको इसकी ड्यूरेशन दिख जाएगी। एग्जामिनेशन तक आप लोगों के लिए ये कोर्स वैलिड रहेगा। कंटेंट पर जाते ही आप देख सकते हो फ्री वीडियोस हैं, कंप्लीट मेरा कोर्स है जिसमें आपको मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ्स मिल जाएंगे, टेस्ट मिल जाएंगे एंड वीडियो लेक्चर्स है, जिसके अलावा ना आपको कोई एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट या ना एक्स्ट्रा कोई बुक खरीदने की जरूरत है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है, एग्जाम ओरिएंटेड Preparation में आपको मदद करेगा। एंड Paper 1 में आपको फर्स्ट attempt में 100 में से 80 प्लस स्कोर करने में भी यही कोर्स मदद कर सकता है। तो आप सभी स्टूडेंट्स गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए।
फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following measures the consistency of same test over time. So इस क्वेश्चन में डायरेक्टली कहा गया है कि वो Reliability का कौन सा ऐसा टाइप होता है जिसमें हम सेम टेस्ट को बार-बार थोड़े-थोड़े समय के बाद कंडक्ट करते हैं ताकि हम उस टेस्ट की कंसिस्टेंसी को माप सकें, उसकी स्थिरता का परीक्षण ले सकें। ऑप्शंस है inter rater reliability, split item reliability, parallel form या फिर टेस्ट रीटेस्ट। सो देखो स्टूडेंट्स, इसमें एक चीज आपको ध्यान रखनी है, जैसे कि यहाँ पर कंसिस्टेंसी की बात की है तो पहले ही पता चल रहा है कि ये Reliability है। अब इसमें कहा है सेम टेस्ट ओवर टाइम, यानी कि एक ही टेस्ट को आप थोड़े-थोड़े टाइम के बाद, थोड़ी-थोड़ी देर के बाद कंडक्ट करवा रहे हो, ये देखने के लिए कि उसका जो रिजल्ट है वो स्थिर है या नहीं है। जैसे इसका एक एग्जाम्पल हमने लिया था कि अगर एक डॉक्टर के पास जाते हो आप अपना ब्लड प्रेशर चेक करवाने, तो डॉक्टर ये देखते हैं कि आपके ब्लड प्रेशर की स्थिरता है या नहीं, तो वो आपका टेस्ट कभी मॉर्निंग में करेंगे, फिर इवनिंग में भी करेंगे, एक्सरसाइज करने के बाद सेम टेस्ट होगा, एक्सरसाइज करने से पहले भी सेम टेस्ट होगा, ये जानने के लिए कि बीपी की कोई और रीजन है, बीपी बढ़ने या घटने का कोई और रीजन है, या फिर वो कंसिस्टेंस है, कंसिस्टेंट है।
ठीक है, सो जब भी ऐसा टेस्ट होता है तो उसको कहा जाता है टेस्ट रीटेस्ट रिलायबिलिटी, यानी कि एक ही टेस्ट को बार बार कंडक्ट करवाना। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। अगला प्रश्न है which of the following depends on the judgement of the observer. Observer का मतलब यहाँ पर हम लोग रिसर्चर भी बोल सकते हैं। अब देखो रिसर्चर ने अपने दिमाग में एक आइडिया लिया था किसी चीज का, यानी कि उन्होंने एक जजमेंट अपने माइंड में ऑलरेडी बना रखी है, तो हमें बताना है कि जजमेंट ऑफ ऑब्जर्वर की अगर बात करें तो वो किससे रिलेटेड होता है, construct validity, face validity, content validity या फिर none of the above. So construct validity होता है कि जो चीज आप कंस्ट्रक्ट करना चाहते हो वो एज इट इज बन रही है या नहीं। जैसे इसका एक मैंने आपको बेडरूम, एक हाउस वाला एग्जाम्पल दिया था कि एक घर में आपने bedroom, kitchen, drawing room, living room ये सब बना दिया, लेकिन आप बाथरूम बनाना भूल गए, तो ये कंस्ट्रक्ट इनवैलिडिटी होगी, वैलिड नहीं बना, आप जो बनाना चाहते थे वो वैलिड नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन तो यहाँ पर नहीं आएगा। फेस वैलिडिटी होती है कि जो चीज आपने इमेजिन की थी, ठीक है, या जो चीज के लिए आप रिसर्च कर रहे थे वो चीज एज इट इज दिख रही है या नहीं, इसी को कहते हैं जजमेंट ऑफ द ऑब्जर्वर, कि ऑब्जर्वर ने, रिसर्चर ने अपने माइंड में जो एक आइडिया लिया था, एक चीज जो दिमाग में लेकर चले थे, उस चीज को यहाँ पर जज किया जा रहा है, वो चीज एज इट इज दिख रही है या नहीं दिख रही, ये होता है फेस वैलिडिटी, जिसको आप अंकित वैधता भी कहते हैं। सो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर टू। अगला सवाल है the degree to which observed values scores are free from errors of measurement refers to what. अब देखो यहाँ पर कहा है कि आप एक मेजरमेंट कर रहे हो रिसर्च में, कुछ माप ले रहे हो रिसर्च में, आपको देखना है कि क्या वो एरर से फ्री है, क्या वो त्रुटियों से मुक्त है, क्या उसमें कोई गलती है या नहीं है, ये चेक करना होता है अगर, तो क्या यूज होता है। रिलायबिलिटी, वो आपकी विश्वसनीयता को चेक करते हैं आप इसमें, कंटेंट वैलिडिटी, कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी या क्राइटेरियन वैलिडिटी। तो इस सवाल के लिए एक ट्रिक आपको ये बता रही हूँ कि देखो वैलिडिटी हमें बोलता है कि जो कार्य हमें दिया गया है क्या हम वही कार्य कर रहे हैं या हम किसी गलत ट्रैक पे चले गए हैं। तो वैलिडिटी तो यहाँ पर क्वेश्चन में बनता ही नहीं है स्टेटमेंट, तो ये तीन ऑप्शंस तो होंगे ही नहीं। तो डायरेक्टली आपको पता चल रहा है कि करेक्ट आंसर होगा रिलायबिलिटी, यानी कि विश्वसनीयता। अगला सवाल है characteristics of good measurement are what. So good research भी आप बोल सकते हो, गुड मेजरमेंट के बेस्ट क्या हो सकते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स। तो देखो रिलायबिलिटी तो होगा ही, ये हमने पढ़ लिया है, वैलिडिटी भी होगा, ये भी हमने पढ़ लिया है। So one and four, so one and four यहाँ भी नहीं है, वन एंड फोर यहाँ भी नहीं है। सो अब देखते हैं थ्री ऑप्शन या फाइव ऑप्शन में से करेक्ट कौन सा है। तो थ्री हमें बोलता है ऑब्जेक्टिविटी एंड ऑप्शन फाइव बोलता है प्रैक्टिकेबिलिटी, कि प्रैक्टिकल अप्रोच आपकी होनी चाहिए या फिर एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि रिसर्च आप क्यों कर रहे हो। सो, दिखती सी बात है, ऑब्जेक्टिव आपका होना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकल अप्रोच आपको फॉलो करना है, अपनी इमेजिनरी जिंदगी में नहीं जीना है। रिसर्च के दौरान एक प्रैक्टिकल व्यवहारिकता आपको फॉलो करनी है। सो इसलिए करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 1, 4 एंड 5। नेक्स्ट है Cronbach alpha is used to assess an instruments. अब देखो क्रोनबैक अल्फा इसमें याद रखना है सिर्फ आपको, लॉजिक कुछ नहीं है। ये किसको चेक करने के लिए बनाया गया है, इससे आप रिलायबिलिटी चेक कर सकते हो अपने रिसर्च की। एग्जाम में ये आया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2022 UGC NET में, ठीक है, तो ये पूछा जा सकता है सेट एग्जाम्स में भी। अगला सवाल मैच द फॉलोइंग से है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसमें आपको एक तरफ टाइप्स ऑफ वैलिडिटी है, दूसरी तरफ उसकी थोड़ी सी डेफिनेशंस दी है। सो फेस वैलिडिटी, जो चीज जिस मेजर ऑब्जेक्टिव जो है रिसर्च का, क्या हम उसी पर फोकस करके अपना रिसर्च कर रहे हैं, वही सवाल हम जो पॉपुलेशन से या सैंपल से पूछ रहे हैं या नहीं पूछ रहे, ये हमें फेस वैलिडिटी बताता है। Indicates the extent to which the measurement is used, ठीक है। सो यहाँ पर देखो इसी से आप लोगों को करेक्ट आंसर मिल जाएगा कि face validity is related to compare a new test to an already established test. Okay, sorry, face validity is related to indicates adequacy of instrument, की जो इंस्ट्रूमेंट, जो चीज, जैसे मान लीजिए आपने एक मशीन बना ली जो कि स्पेशली किसी पर्सन का वेट चेक करने के लिए है, तो ये एक इंस्ट्रूमेंट आपने बना लिया। ये एडिक्वेसी बताता है कि जिस कार्य के लिए ये मशीन बनाई गई है, क्या ये सच में फेस पर वही काम कर रही है, कि सच में वही दिख रही है। ऐसा तो नहीं है कि वेट चेक करने की मशीन बनाई है, कोई पर्सन इस पे चढ़े तो वो हवा में उड़ने लग जाए या कुछ भी हो जाए। तो ये है फेस वैलिडिटी। अगला है concurrent validity, that is compares a new test, एक नए टेस्ट को टेस्ट किसी ओल्ड टेस्ट से जो ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड टेस्ट है उससे हम क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं, वो कंकरेंट वैलिडिटी होती है। Construct validity, construct validity indicates the extent to which the measurement is used, ठीक है, कि किस लेवल पर हम काम करने वाले हैं, क्या एग्जैक्टली हमारी इमेजिनेशन है। Predictive validity, the extent to which a score on a scale forecast score on same criterion measures. Okay, अगला सवाल है which of the following are is are content related validity. So सामग्री संबंधित वैधता क्या होती है? अपने लाइव लेक्चर में ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ कि कंटेंट रिलेटेड वैलिडिटी से सवाल आते हैं। सो फेस वैलिडिटी भी कंटेंट पर फोकस करती है, कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी भी कंटेंट पर फोकस करती है। So both one and two are the correct answers. अब एक होमवर्क क्वेश्चन देती हूँ कि बताइए प्रेडिक्ट वैलिडिटी किससे जुड़ी हुई है। एंड स्टूडेंट्स अगर ये सेशन आपको पसंद आ रहा है तो जरूर मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि मैं इस सेशन को कंटिन्यू करूं या नहीं। एंड अगर कोई सवाल है, कोई कंफ्यूजन है, वो भी आप मुझसे पूछ सकते हो। Which of the following are used to measure reliability in research?
Reliability के लिए कौन, सिंपल सा सवाल है कि रिलायबिलिटी के टाइप्स पूछे गए हैं यहाँ पर। टेस्ट रीटेस्ट होता है, स्प्लिट हाफ होता है, इंटर रेटर होता है। So B C and D, B C and D, देखो बहुत आसान है। रिलायबिलिटी के तीन टाइप्स होते हैं, टेस्ट रीटेस्ट, स्प्लिट हाफ और inter rater. Change of behaviour in people after they come to know they are participating in research project to produce results that do not have validity is known as what? कई बार एक पर्सन है, उनको हमने अपने रिसर्च के लिए ले लिया, पहले उनको पता नहीं था, लेकिन रिसर्च के दौरान उनको पता लग गया कि एक रिसर्च में उनसे पूछे गए क्वेश्चंस का जो डेटा है उसको इस्तेमाल किया जाएगा एंड उनके बिहेवियर में उस समय फिर चेंज आने लग जाता है, ठीक है, जिसकी कोई Validity नहीं होती है, जो कि बिल्कुल भी वैध नहीं होता है। सो, ऐसे से केस में कौन सा इफेक्ट ये होता है? ऐसे इफेक्ट को बोला जाता है हॉथ्रोन इफेक्ट, नागफनी प्रभाव। ये देखो हिंदी में समझ आ रही है चीजें बहुत अच्छे से, है ना, नागफनी इफेक्ट। अब आपको मान लीजिए मैं आपसे बहुत चिकनी चुपड़ी बातें कर रही हूँ, आप पहले मेरी बातों का बड़े अच्छे से जवाब दे रहे हो, लेकिन कुछ बातों में पांच दस मिनट के बाद आपको पता लगने लग गया कि अरे इस लड़की का मुझसे कोई मतलब है, इस लड़की को मुझसे कोई काम करवाना है, ये बातों बातों में मुझसे कुछ उगलवाना चाहती है। तो ऐसे में फिर आपका बिहेवियर चेंज होने लग जाएगा। इतनी देर आप जो मुझसे बहुत अच्छे से रह रहे थे, आपका बिहेवियर चेंज होने लग जाएगा जब आपको पता चल गया कि आपकी इस समय क्या वैल्यू है मेरे लिए, ठीक है। सो ये होता है हाउथ्रोन इफेक्ट, यानी कि नागफनी प्रभाव। The main types of validity encountered in research design and methodology are, so validity के टाइप पूछे, कुछ नहीं पूछा, देखो कंफ्यूज करने के लिए इतना बड़ा स्टेटमेंट बना दिया है, लेकिन Validity के टाइप्स पूछे गए हैं। इंटरनल Validity भी होता है, एक्सटर्नल भी होता है, कंस्ट्रक्ट भी होता है। स्टैटिस्टिकल कंक्लूजन कभी पढ़ा नहीं पढ़ा, कल के क्लास में पढ़ा था नहीं पढ़ा था। सो तीन टाइप के होते हैं, A B and C. D तो नहीं होता है, इसको ये गलत है। ए, अरे स्टैटिस्टिकल कंक्लूजन बिल्कुल भी नहीं होता, ऑप्शंस में थोड़ी सी गलती है। A B and C, A B and C, ठीक है, ये तीन है आपके Validity के डिफरेंट टाइप्स। इसके अलावा बल्कि हमारे पास इंटरनल होता है, एक्सटर्नल होता है, फेस होता है, कंस्ट्रक्ट होता है, कंटेंट Validity होता है, लेकिन स्टैटिस्टिकल कंक्लूजन नहीं होता है। सो, ये थे आज के most important and most repeated questions. I hope students ये जो Validity uh, और Reliability पे चार लेक्चर्स मैंने आपके लिए लाए हैं, जिसमें पहले दो सेशंस में हमने Validity एंड Reliability के इंट्रोडक्शन uh, को पढ़ लिया, उससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लिए, and lecture number three and four में हमने डिफरेंट टाइप्स इनके देख लिए थे पहले थियोरी में और उससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लिए थे। ये चार लेक्चर्स के अलावा आपको इस टॉपिक में कुछ भी नहीं पढ़ना, ये चीज की मैं श्योरिटी दे रही हूँ, ठीक है। सो सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो मुझे बता दीजिएगा, एंड कोई भी इन चार लेक्चर्स में से कोई भी पॉइंट या कोई भी लेक्चर मिस हो गया है उसका लिंक आपको चाहिए तो वो भी मुझे बता दीजिएगा। So thank you so much for watching this session and I wish you all the very best.